इस बर्ष बढ़ सावित्री का ब्रथ 6 जुन 24 दिन गुरुबार को मनाया जाएगा बढ़ सावित्री का ब्रथ महिलाओं के लिए बेहत महतपूर माना गया है जोतिस आचारे पंडित पंकच पाठक के अनुशार लोकल एटीन को बताया गया है कि इस दिन स्वागन महिलाओं बढ़ ब्रथ के पूजा करती है और उनकी सलामती के लिए प्रातना करती है जो महिलाओं इस दिन इस ब्रथ को विधी बतारीके से रखती है और पूजन करती है उन महिलाओं को अखंड स्वागिवत्ती होने का बरदान प्राप्त होता है हमारे सनातर दर्म में सबसब प्रमुक तेवारों में से एक बढ़ सावित्री का ब्रथ माना जाता है स्वागन महीलाएं बट ब्रक्ष की पूजा करदीरायु के लिए प्हात्ना करें यह भी माना जाते हैं कि बढ़ डुक्त में ब्रहमा विष्णुन महेश तीनों प्राजमान होते हैं तो आई ए जानते हैं किस प्रकार से हमें बढ़ ब्रक्ष की फूजन करनी चाहिए जबार्टी बत्षि निया मानां जाता है, और उसके 120 परिक्रमां लगाती है तो अखंद शौभादी की प्राप्ति होती है और उनके पती की दिरगाई होती है इसी कामना से स्वर्थ को किया जाता है इसका पुराणों में वर्णानाया है जब यमराज सावित्री के पती स्वत्यवान के प्राणों को हरन करके ले जाने लगे तो अपने पती के प्राणों को बचाने के लिए सावित्री यमराज के पीछे पीछे चलती गई यमराज ने उनको करिवार मना किया करिवार रोखा लेकिन वे रोखी नहीं और सावित्री की इस प्रकार की सत्य निश्टता और पती प्राइनता को देख करके प्रसंद होकर के यमराज ने कहा कि तुम वर मांगो तो उन्होंने अपने पती के प्राणों को पुनहा मांगा तो यमराज ने मना कर दिया कि मैं तुम्हारे पती के प्राणों को नहीं लोटा सकता हूँ इसके बदले में उनके जो अंदे साथ सोसुर के उनकी आँखें ठीक कर दी उनका जो राजपाट था वह राजपाट भी वापिस कर दिया कि तुम प्रान नहीं लोटाए फिर भी सावित्री जो है अपने पती के प्रानों के साथ साथ यमराज के साथ साथ चलती रही प्रियमराज ने देखा कि ये बापश नहीं जा रही है तो पुनहा कहा कि तुम और कुछ वर्दान मांग लो वर्दान मैं तुम्हें दे दूंगा तब सावित्री ने कहा कि मैं सो पुत्रों का वर्दान चाहती हूँ तो बिना बैचारे ही यमराज ने जो है तधास्तू कह दिया इसके बाद सावित्री ने कहा कि मैं पती परायना इस्त्री हूँ सती इस्त्री हूँ जब मेरे पती ही जीवित नहीं है तो मैं सोप उत्र कैसे उत्पन्द कर सकूँगी इस प्रकार की बातें सुनकर के प्रफन होकर के यमराज ने उसके पती के प्राणों को वापिस कर दिया सावित्री उस इस्तान पर वापिस लोट आई जहां उसके पती का शव था वहाँ बट ब्रक्ष के नीचे उसके प्राणों का हरन किया था और बट ब्रक्ष के नीके ही यमराज ने उसके प्राणों को वापिस किया इसलिए इस बट सावित्री के ब्रत में बट के ब्रक्ष के पूजन करने का विशेश महत्व है इसके साथी साथ बट का जो ब्रक्ष होता है उस ब्रक्ष में भगवान, ब्रह्मा, विश्णू और महेर इन तीनों देवता का बास भी होता है इसलिए इस ब्रत में बटब्रक्ष का फूजन किया जाता है स्वागन इस्त्रियों को प्राता कार ब्रह्म मोर्त में उठकरके, इश्णान करके, पवित्र हो करके, स्वभाग्य सामग्रियों को, सोला स्रंगार को धारन करके, बटब्रक्ष के समीप जाकरके, बटब्रक्ष के नीचे जाकरके, कलस को स्थापित करें, साथ ही वह दीपक लगाएं दनेज जी का पूजन करें तीनों देवताओं का पूजन करें पट व्रष का पूजन करें और सावित्री का भी मानते ग्रूप से स्मरण करके उनका भी पूजन करें और उस बट व्रष के 11 yaya 108 परिगरमा कच्चा सूत लपेट ते हुए लगाना चाहिए इसके बाद साथ भी कि उस कथा का पट सावित्री की कथा का श्रवण करना चाहिए, ओर अपने पती की दीडगायूं की कामना का आश्रवाद मांगना चाहिए, अखंड सोभादी की कामना का आश्रवाद में ऐसा बढ़नन है कि पूजन के पश्यात हाथ जोड़कर कि इन मंत्रों का पाड़ करें रखंड सोभाग्य की इस्तियों को कामना करना चाहिए अवेदभ्यम्च सोभाग्यम देहितुम्म्सूब्र पे पुत्रान पोत्राष्ट सोक्षम ग्रहान अर्ग नमोस्त पे यथा ताखा प्रशाका अभिवर्दोसी तुम्मही तले तथा पुत्रष्च पोत्रष्ट संपन्नम् कुरूमा सदा इन मंत्रों के साथ बटवर्ष्ट प्रियों स्थासर वा कि लिए नचाप पुत्राष्ट